संसद सत्र क्या होता है? जी है नमस्कार दोस्तों महितक्मार मौर्या और आप देख रहे हैं मौर्या टेक्निकल सपोर्ट यूटूब जहां जिसमें आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज किस वीडियो में हम जानेंगे कि संसद सत्र जिसे इंग्निस में पार्लिया मेंट सेशन कहा जाता है वो क्या होता है? संसद के कितने सत्र होते हैं? कौन-कौन होते हैं? उनके बारे में जानेंगे और इसके साथ ही संसद के सत्र से जुड़ी हुई वो सभी महत्वपूर्ण बातें जो हम सभी को जाननी चाहिए वो सभी इस वीडियो में हम जानेंगे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहने बात करते हैं कि संसद सत्र होता क्या है संसद सत्र जिसे इंग्लिस में पार्निया मेंट सेशन कहा जाता है तो संसद की बैठकों को संसद सतर कहा जाता है जिसका आप लोग जानते होंगे कि भारत में संसद के दो सदन होते हैं जानि कि ये तू हाउसेज होते हैं पहला होता है राजय सभा और दूसरा होता है लोकसभा तो जब इनकी बैठके बुलाई जाती हैं बैठक होती है, उसमें सभी सांसद बैठते हैं, वो देश के विभिन मुद्दों पर चर्शा करते हैं, देश के लिए अलग-अलग तरह के कानून बनाये जाते हैं, देश में जो घटित हो रहा है उसमें सवान जवाब होते हैं, सरकार से प्रश्ण पुछे जाता है, या फिर देश के अलग-अलग जगहों पर जो परेसानिया होती है, जो मुद्दे होते हैं, उसे संसद में उठाया जाता है और सब भी सेयों पर चर्शा करके अलग-अलग तरह की कानूर बनाई जाती है यानि कि जो संसद की बैठके होती हैं उसे संसद का सत्र कहा जाता है या फिर इसे ही संसद सत्र कहा जाता है और इंग्निस में पार्लियामेंट सेशन भारत में समाने तह संसद के तीन सत्र होते हैं पहला होता है बजट सत्र, दूसरा होता है मौनसून सत्र और तीसरा होता है सीत कालिन सत्र तो चलिए बारी-बारी से इन तीनों के बारे में जानते हैं अब बात करते हैं बजट सत्र की बजट सत्र जिसे एंगलिस में बजट सेशन कहा जाता है तो बजट सत्र का आयोजन फरवरी से मई महिने के बीच में होता है अधिकांस जिसका योजन फरवरी महीने में होता है और लगभग ये मई तक चनता है यह सबसे बड़ा सत्र होता है संसद के जो तीन सत्र होते हैं उनमें सबसे बड़ा बजट सत्र होता है बजट सत्र को बजट सत्र इसलिए कहा जाता है क्यूंकि इसी सत्र में भारत देश का बजट पेस किया जाता है यानि कि पूरे देश का एक तरीके से लेखा जोखा जो की पैसे का होता है वितिय होता है उसे सामने रखा जाता है और देश में क्या लेन देन होगा टैक्सेस किस तरीके से लगेंगी और वितिय इस्थितियां क्या रहेंगी इन पर चर्चाएं होती है तो बजट सत्र जो होता है वो सबसे पहला सत्र होता है वर्स का और यही सबसे बड़ा सत्र भी होता है अब बात करते हैं मानसून सत्र की जिसेंगलिस में मानसून सेशन कहा जाता है मानसून सत्र का आयोजन जुलाई से सितंबर महीने के बीच में होता है जो मानसून सत्र होता है इसमें वैसे विध्यक पारित किये जाते हैं जो कि बजट सत्र में पारित नहीं हो पाते हैं और मौनसून सत्र को मौनसून सत्र इसलिए कहा जाता है क्यूंकि इसी महीने में या उसी समय पर जो मौनसून होता है उसका भारत में आगमन होता है और भारत के अधिकान सिसों में इस समय वर्सा हो रही होती है भारत में मौनस मौन्सून होता है इसलिए इसे मौन्सून सत्र कहा जाता है कहीं कहीं पर इसे वर्षा वाला सत्र भी लोग कहते हैं अब बात करते हैं सितकालीन सत्र की जिसे इंग्लिस में सितकालीन सेशन भी कहा जाता है सितकालीन सत्र जो होता है इसका आयोजन नवंबर से दिसंबर महीने में होता है और यह सबसे छोटा सत्र होता है वैसे विधेयक जो कि मौनसून सत्र में पारित नहीं हो पाते हैं उन्हें सितकालीन सत्र में पारित करवाने की कोशिस की जाती है सितकालीन सत्र को सितकालीन सत्र इसलिए कहा जाता है क्यूंकि इस वक्त भारत में कडाके की ठंड़ पड़ रही होती है यह सबसे ठंड़ा मौसम होता है इस वक्त नमंबर और दिसंबर के महीने में तो इसलिए इसे सितकालीन सत्र कहा जाता है अब बात करते हैं संसद सत्र से जूड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण बातों की तो संसद के एक सत्र की अंतिम तारीख और संसद के अगामी सत्र की प्रथम तारीख के बीच में छे महिने से अधिक की अवधी नहीं होनी चाहिए यानि कि संसद का जो एक सत्र चन रहा है या जो एक सत्र होता है उसकी अंतिम तारीख और जो अगला सत्र होगा उसकी प्रथम तारीख के बीच में छे महिने से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए इसका स्तिधा मतनब यह है कि एक वर्स में कम से कम दो संसद के सत्र आयोजित होने चाहिए यह जरूरी है समविधान के अनुछेद 85 जानी कि आर्टिकल 85 के अनुसार भारत के राष्टपती के पास यह धिकार होता है कि वो संसद सत्र को आहूत करें तथा सत्रावसान करें जानी कि समविधान के अनुछेद 85 का अनुसार राष्टपती संसद के सत्र को आहूत करते हैं तथा उसका सत्रावसान करते हैं अब बात करते हैं कि सत्र आहूत करने का मतनब क्या होता है तो सत्र आहूत करने का मतनब होता है संसद की बैठकों को बुलाना यानि कि जो संसद के सत्र होते हैं उसे सुरू करने का आदेस देना तो जो राशपती होते हैं वहीं संसद सत्र को बुलाते हैं उन्ही के आदेस पर संसद का सत्र सुरू होता है दूसरा है सत्रावसान यानि कि संसद के सत्र की समाप्ती तो संसद के सत्र की समाप्ती के जो आदेश होते हैं वो भी राश्ट्रपती के पास ही अधिकार है कि वहीं आदेश देते हैं यानि कि संसद के सत्र की जो सुरुवात होता है वो राष्टपती के आदेश से ही होता है और जो सत्रावसान होता है यानि समाप्ती होती है वो भी राष्टपती के आदेश से ही होता है तो अगर हम इन सभी चीजों को बहुत ही छोटे से सब्दों में समझें तो संसद की बैठकों को संसद सत्र कहा जाता है संसद के तीन सत्र होते हैं बजट सत्र, मौनसून सत्र और सीत कालिन सत्र संसद के एक सत्र की अंतिम तारीख और आगामी सत्र की प्रथम तारीख के बीच में छे महिने से अधिक क्यावधी नहीं होनी चाहिए यानि कि वर्स में कम से कम दो संसत के सत्र आयोजित होने ही चाहिए संसत सत्र की जो आहूत करने और संसत के सत्र को सत्रावसान करने की सत्ती राष्टपती के पास होती है यानि कि समविधान के अनुछेद 85 के अनुसार राष्टपती ही संसत सत्र को आफूत करते हैं और उसका सत्रावसान भी करते हैं तो इस वीडियो में कितना ही उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगा अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक बटन जरूँ दो बादे बिलद जाद सेर करें और हमारे वीडियोच के बारे में जो भी सुचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लीखें और अगर आपके मन में कोई confusion होता है या आप चाहते हैं कि मुझे किसी और टोपर वीडियो बनाना चाहिए तो उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और हमारे वीडियोज को हर जगर सेयर कीजिए ताकि सब्सक्राइब के महत्वा पूर्ण जानकारियां पहुंचती रहें वीडियो को पुरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद